हम बात कर रहे हैं wipro की। लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो दो परसेंट के ऊपर के अपसाइड के साथ हमको क्लोजिंग देखने मिली है। इससे पहले हमने वीडियो में डिस्कस किया था कि स्टॉक इस रेंज से रिजेक्शन फेस कर रहा है 280 के लेवल से हमको इसी लेवल पर नज़र रखना है। स्टॉक इस लेवल को ब्रेकआउट देता हुआ नज़र आ सकता है। हम देख सकते हैं स्टॉक काफ़ी दिनों से एक ही रेंज में हमको काम करता हुआ नज़र आ रहा है। 270, 268, 270 के सॉरी 470 के लेवल पर सपोर्ट लेता हुआ नज़र आ रहा था और 480 के लेवल से रिजेक्शन फेस करता हुआ नज़र आ रहा था। 480 इसका रेजिस्टेंस जोन था और हमने डिस्कस किया है कि 480 के लेवल के ब्रेकआउट के बाद 500 तक के टारगेट देखने के लिए मिल सकते हैं, ऐसा हमने डिस्कस इससे पहले वीडियो में किया था। लास्ट ट्रेडिंग डे में स्टॉक ने 480 के लेवल को हमको ब्रेकआउट करता हुआ नज़र आ रहा है और इसके ऊपर ही हमको क्लोजिंग देखने के लिए मिली है। पूरे market में तेज़ी देखने के लिए मिल रही है। आईटी सेक्टर भी हमको तेज़ी देखने के लिए मिल रही है। आईटी सेक्टर में भी इन्फोसिस की भी अगर बात की जाए तो उसमें भी हमको तेज़ी देखने के लिए मिली थी। लेकिन wipro काफ़ी दिनों से एक ही रेंज में कंसोलिडेट हो रहा है, इसमें हमको रिकवरी देखने के लिए नहीं मिल रही, तेज़ी देखने के लिए नहीं मिल रही। स्टॉक ने अब ब्रेकआउट कर चुका है तो यहाँ से हमको wipro में तेज़ी देखने के लिए मिल सकती है। अब इमीडिएट सपोर्ट का काम करने वाला ये जो लेवल है जहाँ से रिजेक्शन फेस कर रहा था 480 का लेवल, इसको ब्रेकडाउन कर जाता है तो 468, 470 का लेवल एक तगड़े और इम्पोर्टेंट सपोर्ट का रोल प्ले करेगा। अब 480 के रेंज को इसने ब्रेकआउट कर चुका है तो आने वाले दिन में हमको और तेज़ी इसमें देखने के लिए मिल सकती है। बात करें इमीडिएट टारगेट की तो यहाँ से इमीडिएट टारगेट बनने वाला है 500 का लेवल और 500 के लेवल के ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ये जो है जहाँ इससे पहले हमको गिरावट दिखाई थी 524 का लेवल, इसको भी ब्रेकआउट करता हुआ नजर आ सकता है। नेक्स्ट टारगेट हमारा सेकंड टारगेट बनने वाला है 524 का लेवल और स्टॉक में हमको फिर वैसे कंडीशन में 540 से लेके 560 तक के भी टारगेट देखने के लिए मिल सकते हैं।
अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
वीडियो जो एजुकेशन पर्पस के लिए कोई बाय और सेल की सलाह नहीं है।